प्रमेस जन और आप हैं प्लस प्रमेसी लाइब्रेरी पे और हमने जो 125 गवर्मेंट स्कीम का टारगेट रखा है उस टारगेट में ये सेगेंड वीडियो है यहां मैं आपको बताऊंगा जो Ministry of Agriculture and Farmers Belfare ने कुछ नई स्कीम बनाई हो या फिर पुरानी स्कीम में कोई modification किया हो उसके वारे में हम अभी देखेंगे और अपने टारगेट की और आगे बढ़ेंगे जिन लोगों ने इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखा है वो नीचे डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई होगी वो इस लिंक पे क्लिक करके फुराना वाला लेक्चर जरूर देखें अधरवाइस टारगेट में एक वीडियो उनका छोट जाएगा और कुछ स्कीम उनका से निकल जाएंगे तो अभी हम मिनिस्ट्री ऑफ एक्रिकल्चर इंट फार्मर्स बेल फेर में जो पहली स्कीम पढ़ने वाले हैं वो है प्रधान मंत्री फसल भीमा योजना तो यह स्कीम 2016 की है बेसिकली और अभी हम इसको 2020 में क्यों पढ़ रहे हैं यह क्यों महत्पूर्ण हो जाती है यह इसलिए important है क्योंकि इसमें अभी recently कोच changes किये रहे हैं तो इसमें क्या changes हो है कि जो central subsidy under PMFBY यानि प्रधान मंत्री फसल भीमा योजना के अंदर जो subsidy दी जाती थी और RWBCIS मतलब Restructured Bathering Based Crop Insurance Scheme तो यह दो scheme के अंदर जो भी subsidy दी आती थी किस चीज़ पर premium थे यह पूरी scheme समझाने के पहले आपको एक छोटा सा फंडा समझना होगा फसल भीमा योजना मतलब किसी भी फसल का insurance करवा रही है government जिसको insurance या नहीं भीमा तो जैसे हम जब भीमा करते हैं तो हमें क्या करना होता है कुछ किस्तें भरनी पड़ती है premium भरना पड़ता है उसके बाद वो भीमा अपली केवल होता है लेकिन जब एक किसान अपनी फसल का भीमा करवाता है तो भीमा कंपनी तो ज़्यादा पैसा लेती है लेकिन उस किसान को बहुत छोटी सी रगम देनी पड़ती है like 2% और 3% और 5% of premium तो बाकी का पैसा कौन देता है बाकी का पैसा देती है government कौन सी government देती है state government देती है या central किसान को सो अभी आप समझ सकते किसान के लिए ये इसकी beneficial क्यों है क्योंकि premium भरने वाला कौन है premium भरने वाली है government आपने एक या 2-3% जो भी आपने premium भरा वो निगले जवल है और अगर फसल का नुकसान हो जाता है तो उसका पैसा किसको मिलता है किसान को इसलिए ये scheme काफी famous रही और successful होने का इसका कारण भी यही है बड़ रिसेंटली इसमें क्या change कर दिया रिसेंटली इसमें ये change कर दिया कि जो premium rate था किसका central government का उन्होंने इसको limited कर दिया मतलब fix कर दिया या reduce कर लिया कहां तक 30% unirrigated areas और crops मतलब वो फसल है जिनके लिए बहुत ज्यादा irrigation की जरूरत नहीं होती है उनके लिए government ने क्या वोला है कि हम maximum 30% premium की किस्त देंगे और 25% में किस्त को देंगे जो irrigated areas या crops है उन जगों के लिए या उन फसलों के लिए हम maximum 25% देंगे हम मतलब central government यहां भी state की कोई बात नहीं आई है क्योंकि ये changes जो भी किये हैं वो किसने किये central government ने तो premium किस ने अपना कम किया central government ने खुद का और यहां दूसरी बात जो सामने निकल के आती है कि वो सभी जिले वो सभी district जहां 50% से ज्यादा यानि वहां की जो 50% से ज्यादा जमीन है वो irrigated area है तो उसको irrigated area में consider किया जाएगा like यह जो बात आती है ना कि irrigated area के लिए government कितना पैसा पे करेगी और unirrigated area के लिए government कितना पैसा पे करेगी तो यह decide कैसे होगा कि कौन सा area irrigated है और कौन सा area unirrigated है तो जिस भी जिले में 50% से ज्यादा जमीन irrigated होगी वहाँ उस जिले को irrigated area गोसित कर दिया जाएगा या मान लिया जाएगा और फिर उस जिले के किसानों के जो भी फसल भीमा योजना के अंतरगत भीमा होंगे उनकी premium की किस्त 25% central government भरेगी अभी चीजे थोड़ी clear हो रहे होंगे इसमें दूसरी चीजे और है एक flexibility दी गई है states को या union territory उसको कि अगर वो चाहें तो किसी एक या एक से ज़्यादा जो risk होते हैं उसको उपर cover दे सकती है risk cover देने का मतलब की फसल उगने से पहले और फसल उगने के बाद like किसी की फसल उग चुकी है और उसके बाद उसके खेत में आग लग जाए या suppose बाड आ जाए या फिर खड़ी फसल है और पानी की बारिस हो जाए तो ऐसे करड़ किसी भी तरीके से यदि उसकी फसल का नुपसान होता है तो गवर्मेंट कौन सी गवर्मेंट इस्टेट गवर्मेंट उसमें उनको और कुछ राहत भी provide कर सकती है ये pre harvest भी है और post harvest भी है और इसके लावा post harvest losses भी काफी सारे होते हैं किसानों के उसके उपर भी state या फिर union territory चाहे तो इनको additional कुछ discover provide कर सकती है बट government क्या करेगी central government क्या करेगी वो unirrigated के लिए 30% और irrigated के लिए 25% से उपर नहीं बढ़ेगी अब state को जो करना है state करे इसके अलावा जो अगली बात का यह है वो उसमें सिर्फ यह बताया क्या है कि जो भी loss calculate हो रहा है वो loss कैसे calculate होंगे तो loss calculate करने की simple सी two step method के बारे में इन्होंने बताया है जिसको की deviation matrix बोलते हैं अभी यह जो सब्दा आया है na deviation matrix यह mathematics का यह purely mathematics का एक term है जहां आप matrix का deviation निकालते हो, mean निकालते हो, variation निकालते हो तो यह आपको method समझना होगा तो फिर आपने या तो mathematics background का होना पड़ेगा या फिर आपको जाके किसी maths के teacher से मिलना पड़ेगा, यह deviation matrix क्या होता है, मैं आपको एक simple सी चीज़ बता देता हूँ, यही examiner पूचेगा अगर इस से related कुछ भी पूचा दो, deviation निकालना है किसी matrix का, यह आप एप्रोक्स उसका average निकालने की को ठीक है, average मतलब लगभग या उसत, तो कैसे निकलता है, आपने लगभग हर चीज का एक उसत निकालना है, और जिस process से आप यह पूरा उसत निकालते हो कि कितना loss हुआ है, उस method को क्या बोलते है, deviation matrix, और जबही आप कोई method लगाओगे, या आपको 4-5 data का कोई एक average निकालन सेटल आइटिकेटर और जो भी दूसरी information मिलती है, वो सभी जिनसे कि आप यह पता कर सकते हो कि फसल का loss कितना हुआ है, और इसके अलावा, जैसे प्रधान मंतरी फसल भीमा योजना है, तो क्या इसके अंदर हर किसान को भीमा लेना अनिवार है, नहीं, हर किसान को भीमा ल इसके ना अनिवार है, जो किसान बेंक से लोन लिये हुए हैं, और यह हमने पता होना चाहिए कि एप्रोक्स 58% इंडियन फार्मर्स ऐसे हैं, जिन्होंने बेंक से लोन लेके रखा है, ठीक, तो यहां अगला पॉइंट का बोर रही है, कि यह इसके पहले वाला पॉइंट म मैंने बना दिया कि अगर आपको इस इसकी में इन्रोल होना है, तो यह बोलेंटरी नेचर की है, आप चाहो तो इन्रोल हो सकते हो, नहीं हो सकते हो, फिर उसके आगे थोड़ी सी दिख़ड़म में हो अभी हम समझ लेंगे, Central share in premium subsidy to be increased to 90% for North Eastern state, यानि कि जो 8 North Eastern state है, वहां government यानि Central government 90% premium पे करेगी, जो की अभी तक क्या था, 50-50 के ratio में पे हो रहा था, आगे बढ़ते हैं, it is mandatory for loanee farmers to take insurance cover and enter this scheme, पहले बता दिया, कि जो भी किसान जिनके उपर loan चल रहा है, उनको तो ये scheme लेनी ही पड़ेगी, क्योंकि आप तो जो आपने loan ले रखा है, और अगर आपकी फसल बरवाद हो जाती है, तो फिर वो loan कैसे चुगा होगे, loan नहीं चुगा होगे, bank में क्या बढ़ेगा, NPA बढ़ेगा और फिर bank तबाह हो जाएगा एक दिन, तो इसलिए अगर आपने loan लिया है, तो आपको फसल का भीमा लेना ही पड़ेगा, क्योंकि फसल नहीं चुगा होगे, तो इस situation में जो भीमा की रखाम आएगी, उस से नहीं हाराष्टरा ऐसा भारत का पहला प्रदेश निकल के आया है, जिसने अपने जो लेंड रिकॉर्ड है, उनको प्रधान मंतरी फसल भीमा योजना के बेब पोर्टल से जोड़ दिया है, तो अभी इनके जो लेंड रिकॉर्ड थे वो किस के साथ जोड़ गये हैं, प्र पॉर्टल से चोड़े हैं तो वो उसका सही अंसर क्या होता है महरास्ट्रा ठीक और इसके अंदर इनो ने दो पहले से कोई स्कीम चल रही थी उनको मिला के एक बना दिया कौन कौन सी दो स्कीमों को National Agriculture Insurance Scheme NAIS और Modified National Agricultural Insurance Scheme MNAIS इन दो स्कीम को मिलाके रोने क्या कर दिया एक स्कीम बनाई थी 2016 में प्रधान मंत्री फसल मीमा योजना यह information है यह आपको रटेनी पड़ेगी फिर इसके बाद इस स्कीम का coverage क्या है coverage अभी कुछ है इसमें है न तो जो main win crops होती है वो सारा कुछ है इसमें तो यह coverage आपको totally रटना है यह जो भी इसमें aspect दिये गए है और इसके लाबा premium क्या है यह premium क्या मतलब किसान कितना premium पे करता है तो यह 2% पे करता है खरीब crops के उपर 1.5% पे करता है premium का रभी crops पर और 5% पे करता है commercial and horticulture crops पर तो यह premium कौन पे कर रहा है किसान और बाकी का बचा हुआ premium कौन पे कर रहा है central government और state government जहां हमने पहले ही पढ़ लिया है कि central government 30% से उपर नहीं करेगी unirigated area में और 25% से उपर नहीं करेगी irrigated area में तो अब जो हमारी अगली scheme आती है वो है soil health card SHC 2015 यह 2015 की scheme है लेकिन यह अभी 2020 में क्यों चर्चा में है इसलिए चर्चा में है क्योंकि इसने दो सालों के अंदर अपना second phase पूरा कर लिया है और 11.69 करोड soil health card बना दिया है अभी बात आती है soil health card यह soil health card है क्या यह एक card होगा यह एक छोटी सी पतली सी booklet होगी जिस पे यह लिखा रहेगा कि यह particular किसान है और इस किसान का यह खेत हो गया और इस खेत में जो मिट्टी है उस मिट्टी का लेब में टेस्ट हो चुका है और टेस्ट होने के बाद यह पता चलता है कि इसमें micro element कितने हैं और कितने की जरूरत है macro element कितने हैं कितने की जरूरत है और physical properties इसकी क्या है इस मिट्टी की तो कल के दिन कोई भी officer या वो किसान स्वयम कहीं खाद लेने जाएगा तो उसको properly वही खाद दी जाएगी या वही chemical दिया जाएगा जो chemical उसकी जमीन के लिए जरूरी है बाकी का कोई chemical उसको नहीं दिया जाएगा तो इस चीज का फायदा क्या निकल गया आया जब ही हमने किसानों को soil health card देना start किया तो 8-10% chemical fertilizer के use में कमी आई जो मान के चलते हैं कि अगर अभी हम पूरे देश में 110 chemical fertilizer यूज कर रहे थे तो जब से हमने soil health card दिया उसके बाद से क्या हो गया उसमें से 8-10 ton की कमी देखने को मिली है यानि उतना हमने chemical fertilizer use करना कम कर दिया इसके साथ में जो हमारी productivity थी फसलों की वो productivity में भी improvement हुआ है कितना 5-6% ये improvement क्यों हुआ है क्योंकि आप जो हमने हमेशा बात सुनते हैं अती किसी भी चीज की अच्छी नहीं होती तो जब ही आपके खेत को किसी एक particular element की जरुवत ही नहीं है और आप उसमें भरे जा रहा हो तो ले दे के आपकी fertility ही कम होती है तो जैसे ही मिट्टी में वो element नहीं डाला गया जिसकी उसे जरुवत नहीं थी मिट्टी में अपने productivity बढ़ा दी और फसलों की भी productivity बढ़ दी तो soil health card के बारे में अगली line लिगी है कि यह क्या करी करेगा एक एक लोगते खेत के लिए कितने nutrients की और fertilizer की जरुवत है जिसको की मैं element वोर रहा था a soil health card is used to assess the current status of soil health and when used over time to determine changes in soil health that are affected by land management तो जबी किसान अपनी जमीन का management कर रहा होता है अब land management क्या होता है मतलब कि वो यह decide करता है कि सबसे पहले उसे कौन सी फसल होगानी है फिर उसके बाद उसको दूसरी कौन सी फसल होगानी है या एक खेत में कितनी अलग-अलग प्रकार की फसल होगानी है या किस तीन महीने या चार महीने उसको gap लेना है gap लेना है मतलब कि उसको वो खेत खाली छोड़ देना है एक सीजन के लिए तो इस सभी process को क्या बोलते हैं land management तो इस land management के दोरान क्या होगा जैसे आज swell में कुछ और element कम है या जादा है हो सकता है कि एक या दो फसले होने के बाद वो ratio अलग हो जाए तभी फिर हम उसका फिर से test करेंगे और ये लिख देंगे land management को जैसे ये चीज इतनी कम या जादा होई है तो इसको भी आगे से खिसान को काद देते समय याद रखा जाए It displays soil health indicator and associated descriptive terms soil health indicator है और जो भी इसकी descriptive terms है वो भी इसमें लिखी रहती है कि भया जो भी उसके अंदर terminology रहती है उसका भी ज्यान खोड़ा सा दे दिया जाता है The card list soil health indicators that can be assured without the aid of technical or laboratory equipment और ये जो card है इसमें ऐसे indicators की list होती है जिनको कि आपको बार बार जाके laboratory वगरा में बार बार टेस्ट नहीं करना पड़ता है और बार बार उन सब चीजों के लिए परेसाद नहीं होना पड़ता है क्योंकि ऐसे फिर कोई भी आएगा जिसको उस खेत के बारे में जानना है तो उसको अलक से उस खेत का sample लेना पड़ेगा फिर lab में जाएगा वो sample test होने फिर उसका वहाँ soil test होगा फिर कभी report आएगी उससे बटर है एक बार हो गया एक कावज में लिख दिया जिसको जरू अदब आके देख ले इसके बारा parameter है ठीक है 12 parameters of soil health first मतलब अगर हम इसको चार categories में divide दा रहे हैं तो जो पहली category बनेगी वो क्या बनेगी macronutrients macronutrients में क्या आते हैं N,P,K जो की सबसे ज़्यादा famous भी है N मतलब nitrogen P मतलब phosphorus और K के मतलब potassium यह तीने element हो जाते हैं अब अगली category secondary nutrient इसमें एक ही चीज़ आती है sulfur फिर third category micronutrients इसमें क्या क्या आता है zinc iron copper manganese और boron फिर उसके बाद physical parameter क्या है pH value EC EC मतलब electrical conductivity और OC मतलब organic carbon और organic carbon मतलब जो natural तरीके से उसमें बन जाया available रहे वो तो यह चार categories है और 12 parameter है यह आपको पता होने ही चाहिए as such ministry of agriculture में कोई नई scheme इस बार निकाली नहीं है तो पुरानी scheme में से ही question बनेगा और जब question बनेगा तो soil health card से इस तरीके की चीजे अभी वो आपसे पूर सकते क्योंकि 3-4 साल पुरानी scheme में आपको रटा होना चाहिए तो यह 12 parameter आपने पूरे अच्छे तरीके से रटने पड़ेंगे category wise रटेंगे तो बहुत जल्दी याद होगा macronutrients NPK जो सबसे ज़्यादा famous है फिर secondary nutrients इसमें सिर्फ sulfur है S for secondary, S for sulfur ऐसे भी इसको याद रख सकते हैं फिर macronutrients macro में zinc, iron, copper, manganese और boron और फिर उसके पाद physical parameters इसमें 3 test होना है pH value test यानि की potential of hydrogen और दूसरा EC electrical conductivity और तीसरा organic कारवन यानि हमें 3 जीओं के किस पर ध्यान देना है hydrogen, carbon और electricity conductivity अगली scheme की तरह पाते हैं अगली scheme हमारी कहती है प्रधान मंदरी किसान सम्मान में दे, PM किसान तो PM किसान में क्या काम करते हैं ये कुछ नहीं है इन्होंने ये अभी 24 अपरेल 2020 को सबसे पहले दो इस scheme का एक साल complete हुआ है और इसमें लगवब 8,8 करोड, 86 लाख जो किसान है हमारे उन्होंने इसके अंदर लाव प्राप्त किया है ठीक है? इसमें क्या होता है? इनकम सपोर्ट दिया जाता है किसको किसानों को और उनके परिवारों को ये जो फाइनेंसियल सपोर्ट इनको किया जाता है ये क्यों किया जाता है? क्या सिर्फ क्रसी के लिए दिया जाता है? नहीं याद रखना है question जब भी पूछेगा तो ऐसे ही घुमाएगा कि PM किसान योजना में किसानों को जो income support दिया जाता है या financial support जो दिया जाता है वो दिया जाता है option A खेती से सम्मंदित कामों के लिए option B अपने domestic कामों के लिए option C दोनों के लिए और option D दोनों के लिए नहीं तो हमें ये नहीं समझना है कि किसान है तो सिर्फ खेती के लिए देंगे नहीं PM किसान यानि प्रधान मंत्री किसान सम्मान निदी में उनके agricultural जो activities है उसके लिए और साथ में जो domestic activities है उनके लिए ये सम्मान रासी दी जाएगी तो कितनी रासी दी जाएगी ये रासी दी जाएगी 6000 रुपीस इन वन एर एक साल में 6000 रुपे सरकार की तरफ से एक किसान परिवार को दिये जाएगे कैसे दिये जाएगे ये तीन किस्तों में दिये जाएगे यानि कि हर चार महिने में इनके पास 2000 रुपय डिरेक्ट बेंक ट्रांसफर कीया जाएगा जिसका आपयोग ये अपने कोर्डिंग कर सकते हैं जैसा जिसका मन पढ़ता है अब किसके आकाउंट में ये 6000 रुपय जाने हैं और किसके आपाउंट में नहीं जाने हैं उन Beneficiary स्की लिस्ट कौन बनाएगा उन Beneficiary स्की लिस्ट बनाएगा या तो State Government और या पिर Union Territory में जो Government है वो तो सुरुगात में जब ये इसकीम लौंच की गई थी तब ये initially छोटे और जो Marginal Farmers होते है मनलब small and marginal farmers उनके लिए ये scheme बनाई गई थी लेकिन बाद में इसने और भी लोगों को आपस में ले लिया तो ये जो चोटे और marginal farmers हैं ये कौन कहलाते हैं वो सबी किसान या वो सबी किसान परिवार जिनके पास 2 hectare से कम की जमीन है और ये क्राइटेरिया बाद में बढ़ा भी दिया गया था और इसमें से ये जो 2 hectare वाला clause है ये निकाल दिया गया था तो अगर अभी आपसे ये question exam में पूछे कि प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधी में सिर्फ उन्ही किसानों को ये सम्मान रासी दी आती है जिनके पास 2 hectare तक की जमीन है तो हमें ये टिक महीं करना है क्योंकि ये सुरुवात में तो था लेकिन बाद में ये हटा दिया गया है अभी इसमें से किसको हटाया गया है अब effluent farmers यानि वो किसान जो थोड़ा सा धनी है जो अमीर किसान है उनको इसमें से हटा दिया गया है जैसे कि जो income tax भरते हैं अभी धनी किसान को ये किसके पास पैसा है वो कैसे पता चलेगा कि वो income tax उसने last year भरा था या नहीं भरा था professional है कि वो कोई जैसे like doctor के पास भी खेद हो सकते तो वो कोई professional है कि doctor engineer lawyer chartered accountant अगर है तो उसको ये 6000 नहीं मिलेगा ठीक है और क्या कोई ऐसा pensioner तो नहीं है जिसको 10,000 रुपे की pension मिल रही हो और तभी भी वो किसान है और उसके बाद ये 6000 ले ले तो वो नहीं होगा अगर आपको already 10,000 रुपे की pension कहीं से मिल रही है तो फिर आप प्रधान मंतरी किसान सम्मान निदी में participate नहीं कर सकते हो लेकिन इसमें exclude किसको किया गया है pension वाले clause से MTS, Class 4th और Group D के जो भी करमचारी है उन लोगों को इस चीज से exclude किया गया है और जो भी institutional landholder है उनको ये निदी में से कोई सम्मान रासी नहीं मिलेगी ठीक है अभी बात आती है जब हम ये scheme पढ़ रहा है कि what is a small and marginal landholder family अभी आप ये कैसे decide करोगी कि कोई भी किसान है वो छोटा है या फिर marginal यानी कि सीमानत है ये कैसे decide करोगे तो ऐसा किसान परिवार जिसमें husband हो बाइप हो और कम से कम एक minor हो minor मतलब एक ऐसा बच्चा जिसकी उमर 18 साल तक की हो लगभग 2 hectare तक की जमीन पर खेती कर रहा हो और ये उसका जो record है वो किसके पास maintain हो estate government के पास तब ही उसको small या marginal landholder family माना जाएगा फिर उसके बाद similar program by states है आप वीडियो पॉस करके इसको देख सकते हो कि कौन-कौन से program हो और अपने notebook में easily लिख सकते हो मैं पढ़ूँगा उस चीज कोई sense है ने फिर आगे बढ़ते हैं अगली scheme की दरब प्रधान मंत्री किसान मान धनी होजना PMKMY इसमें क्या है इसमें जो old age किसान है ठीक उनके लिए pension देने की scheme है यह basically तो इस pension scheme का क्या nature है एक तो यह voluntary है और दूसरा contributeory है मतलब अगर आप चाहो तो इस scheme में participate कर सकते हो और दूसरी चीज़ अगर participate करते हो तो आपको कुछ ना कुछ contribute करना होगा कुछ ना कुछ मतलब आपको कुछ पैसा contribute करना होगा आपको कितना पैसा पे करना होगा इसमें आपको 55 रुपे से लेके 200 रुपे तक का कोई भी amount पे करना होगा अपनी age के according यानि कि इसमें क्या है 18 साल से लेके 40 साल तक जो हैं या जो किसान 15 रूपे लेकर इसमें किसान ऐसा on capable बरना पड़ेगा हर महीने और जब यह किसान का 20 रूप पर मन्त मिलना स्टार्ट हो जाएगा अच्छे इसमें एक टी और है कि अगर साठ साल के बाद किसान जीवित नहीं रहता है तब क्या होगा अगर किसान साठ साल के बाद जीवित नहीं रहता है तो उसका आधा पैसा किसको मिलेगा उसकी बाइफ को अगर उसकी बाइब भी नहीं है तो फिर उसके पैसे किसको मिलेंगे उसके नौ मिनी को अभी एक और बात आती है कि अगर सपोस्थ कोई किसान है उसने अपना तो पैंसन वाले इसकी में अपना खुलवा लिये प्रधान मंतरी किसान मौंधन यूजना में लेकिन वो चाहता है कि उसकी बाइब भी सेम एक बीमा करवा है तो क्यों करवा सकती है हाँ वो करवा सकती है और इनकेस अगर कभी पती और पतनी दोनों किसान नहीं रहे और इनकेस जो हमारे किसान पती और पतनी है वो दोनों ही नहीं रहते हैं 60 साल की उमर तक तो फिर क्या होगा यह पैसा ऑटोमेटिकली सरकारी खजाने में जमां होता रहेगा सरकारी खजाना मतलब पेंशन फंड में यह अगें जमां हो जाएगा नाइफ इंसरेंस कॉर्परेशन यानि एलाइसी जो है वो इस सभी पैंसन वाले जो भी पूरा फंडा इसके लिए रिस्पॉंसवाल है यानि इंप्लिमेंटिंग एजन्सी कौन है एलाइसी जो मोटी मोटी बात थी वो मैंने आपको बदा दी बाकी आप यह एक बार वीडिय की जाएंगे ठीक अब अगली स्कीम पर आते हैं पार्टिसिपेटरी गारंटी स्कीम पीजी एस तो यह पीजी एस क्या है इसमें बहुत ज्यादा कुछ बड़ी बात नहीं है ना बहुत बड़ा कोई लॉपिट साइंसे सिंपल सी चीज है कि हमारे और्गनिक फार्मिंग क लिए एक साइटिफिकेट दिया जाएगा अब वो या तो साइटिफिकेट हो सकता है जिस पर स्टेटमेंट लखा रहाएगा और बूसरा या तो आप उनको क्या दे देते हो लोगो टाइप का कुछ एक दे देते हो जिसको कि वो यह लोगो अपने प्रोड़क्त की ऊपर लगाते हैं और लोगों को पता चलते रहता है कि यह प्रोड़क्ट और्गनिक है या नहीं है नीचे जो भी यह लाइन लिखिए इंटरनेशनल फेडरेशन और और अर्गनिक अग्रिकुल्चर मुमेंट यह आपने कुछ से ही पढ़नी है क्योंकि यह ऐसा बहुत ज़्याद यह सिर्फ हम एक साथ रख करेंगगे किस चीज के लिए और अर्गनिक फार्मिंग बढ़ाने के लिए कहां देश में हमें अपने देश में और और विनिक फार्मिंग बढ़ानी है तो क्या करना चाहिए कौन सी स्कीम है तो सबसे पहले जी यहां समझने वाली Year 2015 से जो हमारी Government है वो Organic Farming को बढ़ावा दे रही थी कैसे दो scheme हैं यहां चल रही थी The first one is Mission Organic Value Chain Development for North Eastern Region North Eastern Region यानि जो आठ एस्टेट हैं North East में उनके लिए यह scheme थी और दूसरा परंपरावत क्रसी विकास योजना इसके बारे में अभी हम आगे डिटेल में भी पढ़ेंगे तो इन दोनों scheme को इन दोनों scheme के थुरू Government Organic Farming को बढ़ावा दे रही है और यहां जो अगली बात बताई आ रही है कि यह जो Organic Farming है इसके support में और भी scheme है मतलब और भी ऐसी schemes है जिनके चलते Organic Farming को बढ़ावा मिल रहा है जैसे ही रास्ट्रिय क्रसी विकास योजना और इसके लावा Mission for Integrated Development of Horticulture यह भी एक scheme है जिसके गारण इसको फायदा मिल रहा है ठीक है Network Project of Organic Farming under ICAR ICAR के बारे में आपको पता होना चाहिए इसमें certificate कौन दे रहा है Third Party देगी और यह promote किस के दुआरा की जा रही है यह Organic Farming Agriculture Processed Food and Export Development Authority यह किस के अंदर आता है यह Ministry of Commerce के अंदर आता है यह चीजें जो है अभी यह रटने वाली है आपके पास नहीं है आपके पास नहीं बस material ठीक्टा हो तो आप नहीं पर maximum चीजें उसमें रट लेनी होती है अगले point में अगेन वही पुरानी scheme के बारे में बता रिया जो मैं शुरुआत में बता चुगा हूँ Mission Organic Value Chain Development of North Eastern Region के बारे में इसकी में बता चुगा हूँ कि यह सिर्फ आठ राज्यों के लिए है और यहां इस पहरागर आपना उन आठ राज्यों के नाम भी दे दिये गए है और इसका aim क्या है इसका aim यह है कि यह कुछ ऐसा develop कर सके जिससे की organic production जो हो रहा है यह जो organic production की chain है इसमें grower और consumer यानि कि जो उत्पादन कर रहा है जो produce कर रहा है वो और जो consume कर रहा है consumer वो इन दोनों के बीच में direct linkage हो सके और इसके अलावा हम support provide कर सके किस चीज के लिए starts from input input मतलब आपने बीच दिया आपने सिचाई की विवस्ता की या आपने cultivator बोलाया कुछ में बोलाया वो क्या है वहां से start होता है और जहां तक वो भिक नहीं जाता मतलब आप ऐसे समझो government क्या चाह रही है कि जो खेत में input जा रहा है like किसान ने खेत के लिए कुछ fertilizer खरीदा यह input हो गया फिर उसने fertilizer का यूज किया कुछ एक product produce किया product produce करने के बाद यानि की फसल होगाई वो फसल होगाने के बाद उसने वो फसल या तो खुद से ही आगे process करी या किसी third party को दे दी उसने उस फसल को process किया और कुछ अच्छा सा एक product बनाया like उसने गयाउं से आटा बनाया और उसे पेक किया पेक किया फिर उसकी marketing करने पड़ी advertisement करना पड़ा और advertisement होने के बाद वो बिका तो शुरुआत में जब वो fertilizer खरीद रहा था और वहां से last जब तक कि उसका वो आटा consumer के हाथ में बिक नहीं जाता इन सब को आपस में connect करने के लिए बस यह एक chain बनाना चाह रहा है और इसके लावा यह जो last paragraph है यह simple सी एक छोटी सी बात कहता है अगर आप इसको अच्छे समझेंगे तो यह assistance assistance मतलब सहायता provide करता है किस चीज के लिए cluster development करना हो आपको या फिर farm import production की बात हो या फिर supply of seeds मतलब बीजों के supply की बात हो planting material की बात हो जितनी भी activities होती है सीधी बात यह है जितनी भी activities होती है उन सबी activities में यह आपको assistance भी provide करेगी कौन government या third parties जो आपको certificate दे रही है तो अभी अगली scheme जो आती है परंपरागत किसान विकास योजना जैसा मैंने आपको बदाया था कि यह scheme को हम थोड़ा सा deep में discuss करेंगे परंपरागत क्रसी विकास योजना क्या है यह एक component है किसका national mission of sustainable agriculture का जिसमें क्या होता है soil health management होता है बड़े जो project होते हैं इसका implementation करने के लिए हमें क्या जरूदी है cluster approach से organic villages बनाने है और इसके लिए certification क्या होगा TGS certification participatory guarantee system के तहर 50 or more farmers will form a cluster having 50 acres length to take up the organic farming under the scheme अगर इस scheme के अंदर किसी किसान को आना है तो 50 किसानों से ज्यादा को आपस में मिलकर 50 acres से ज्यादा की जमीन एक साथ collect करनी होगी उसका एक cluster बनाना होगा और फिर तभी वो इस scheme के अंदर organic farming कर सकता है या उस scheme के दायरे में आएगा और सबसे मुखवात जो सबसे अंत में निकलके आती है कि organic farming क्यों या क्या इसका लाव होगा इससे क्या होगा कि जो भी हमारा final product निकलके आता है अब क्योंकि वो organic तरीके से बनाया जा रहा है और सभी process organic तरीके से हो रही है तो इसमें जो pesticide residue होता है pesticide residue मतलब जो हम कीट ना सक बगेरा चड़कते हैं या फिर basically इसको कीट ना सक ही बोलते हैं या जो भी हमने रसायन फसलों के उपर चड़के हैं तो उनके कोई भी अब से इसमें नहीं रह जाते हैं और जिससे की consumer की health हिससे खराब नहीं होती है तो यह इसका main फायदा है तो Ministry of Agriculture and Farmers Bell Bear में इससे आगे बहुत कुछ महत्रपूर्ण ऐससे चुगा नहीं है तो इस lecture को हम यहीं कदम कर दें और